क्या नाम है आपका?
Yogi गौरीनाथ है।
कहाँ के रहने वाले हैं?
आंध्रा से आया।
आंध्रा से आए हैं। क्या लग रहा है सर अगले साल 24 में कौन बनेगा प्रधानमंत्री?
Narendra Modi ji.
Narendra Modi ji.
Next Yogi Adityanath आना।
उनके बाद योगी आदित्यनाथ।
हाँ।
अच्छा, क्यों, क्या कारण है योगी क्यों?
वो डेवलप अच्छा होता, उसके पुअर पीपल का समझा था।
अच्छा, यानी गरीब लोगों की मदद।
हाँ हाँ, गरीब लोग।
Andhra Pradesh में वाईएसआर Congress party की सरकार है और अब उन्होंने हैं? अच्छा, लेकिन अब उन्होंने ये कह दिया है कि जो अभी नो कॉन्फिडेंस मोशन लाया जा रहा है इसमें वो केंद्र सरकार के साथ है।
बोलो। Andhra Pradesh में BJP आए तो अच्छा होता।
Andhra Pradesh में BJP चाह रहे हैं?
हाँ, BJP आए तो अच्छा होता।
अच्छा, जहां पे भी अब जब भी चुनाव होंगे विधानसभा के तो BJP चाहना है।
BJP से आना।
अच्छा, और अब Y S R C P, T D P?
नहीं नहीं नहीं, अच्छा आदमी है।
अच्छा जी, आपका क्या नाम है?
कर्नाटक।
आप भी Andhra Pradesh?
हाँ, Andhra Pradesh.
24 में कौन आएगा प्रधानमंत्री?
Narendra Modi.
Narendra Modi. क्या कारण है, क्यों Modi क्यों?
पूरा ऐसे अच्छा करते हैं, नॉर्मल नॉर्मल पर्सन की पूरी सिक्योरिटी है ना, वो करते वो आदमी।
India डेवलप है,
दूसरा आदमी जैसे रोड में मारते।
ये India
अच्छा,
हाँ।
टॉप पोस्ट में है।
एक सेकंड आऊंगा आपके पास। और जो फिर Andhra Pradesh में विधानसभा चुनाव होंगे वहाँ Y S R C P, T D P या BJP?
टीडीपी, BJP आया से अच्छा है।
BJP आने से अच्छा है।
हाँ।
अब लग रहा है टीडीपी जो है वो भी NDA गठबंधन के साथ आई है,
टीडीपी BJP दो ही ना आए ऐसे, ठीक है।
मतलब ये दोनों ठीक है, तेलुगु देशम पार्टी और BJP ठीक है, तो इन्हीं में से चाह रहे हैं।
हाँ। हाँ।
ठीक है, आप कुछ कमेंट कर रहे थे सर?
ये India में Narendra Modi आए तो अच्छा है डेवलप, वो भारत देश में अग्रस्थान में है, वो India वर्ल्ड में एक नंबर वन प्लेस में आया था भारत में।
अभी उन्होंने कहा है, जो इकोनॉमी की बात की, अर्थव्यवस्था की, फिफ्थ नंबर पर है अभी हम, उन्होंने कहा है कि थर्ड टर्म आएगा तो तीसरे पर आ जाएंगे।
अभी नेक्स्ट टाइम आए तो नंबर वन प्लेस में भारत आता।
संसद में मानसून सत्र इस समय चल रहा है और उसके अलावा अगर देश के राजनीतिक परिप्रेक्ष्य की बात की जाए तो तमाम जो दल हैं वो अपने हिसाब से प्रयास कर रहे हैं कि जनता को लुभाया जाए 2024 के लिए। इसी बीच जो प्रयास चल रहे हैं यहाँ पर विपक्षी दल भी एक साथ हुए हैं, तो वहीं दूसरी तरफ NDA को और मजबूती मिली जब वाईएसआर Congress party का अब समर्थन जो है, चाहे Delhi अध्यादेश का मुद्दा हो उस पर भी सरकार के साथ है, और ये जो नो कॉन्फिडेंस मोशन लाया जा रहा है इस पर भी कहीं ना कहीं केंद्र सरकार के साथ नजर आ रही है वाईएसआर Congress party. तो यहाँ पर सीधे तौर पर जितने विधायक हैं वो अब जो है पास होंगे, राज्यसभा से भी, लोकसभा में पहले ही होने थे, राज्यसभा में भी पास होंगे। आइए, इस समय हम India Gate पर मौजूद हैं, जो यहाँ जनता घूमने के लिए आई है उनसे हम बात करेंगे कि 2024 को लेकर के उनका क्या कहना है, उनकी क्या राय है, किसको जो है वो प्रधानमंत्री पद पर देखना चाहते हैं। क्या नाम है आपका?
रविंदर कुंडलीवाल।
कहाँ के रहने वाले हैं?
पानीपत से।
पानीपत हरियाणा के रहने वाले हैं। 24 में किसको चाह रहे हैं, किसकी सरकार बने?
BJP की बननी चाहिए।
BJP की बननी चाहिए।
बिल्कुल बननी।
क्यों BJP क्यों बननी चाहिए?
BJP के इसमें जो है देखिए, हाँ, छोटी मोटी चीज़ों के रेट कम ज़्यादा के लिए नहीं बनाया हमने इसको, देश को विकास के पथ पर लेके जाने के लिए बनाया है और वो सभी काम हो रहे हैं, तो बिल्कुल बननी चाहिए।
अच्छा, बहुत सारे विपक्षी दल भी एक साथ होने का प्रयास कर रहे हैं,
तो उससे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि जो मेन पार्टी है वो सही काम कर रही है, तो विपक्षी दल तो जो है उनका विरोध करेंगे ही, ये तो नेचुरल है।
हरियाणा के आप रहने वाले हैं, हरियाणा में इस बार प्रयास कर रही है आम आदमी पार्टी की थोड़ा हम वहाँ आए, हमें वोट मिले, लेकिन दूसरी तरफ कुछ भी Delhi में होता है तो वो आरोप हरियाणा पर ही लगाते हैं। पॉल्यूशन बढ़ता है तो कहते हैं हरियाणा की वजह से बढ़ा। अभी ये जो यहाँ पर बाढ़ आई कह रहे हैं हरियाणा की वजह से, हर चीज़ पर तो हरियाणा को टारगेट करते हैं और अब वहाँ वोट मांगने भी जा रहे हैं अगले election के लिए।
तो सर हमें तो नहीं लगता विपक्षी दल वहाँ पर अपना कुछ जो है पैठ बना पाएगी, ऐसा कुछ नहीं लगता है हमें।
ठीक है, आपका क्या नाम है?
नीरज बिंजोल, पानीपत,
आप कहाँ के रहने वाले हैं? पानीपत के रहने वाले हैं। किसको चाह रहे हैं 24 में?
bhartiya janta party,
BJP को चाह रहे हैं। क्यों, क्या कारण है Modi?
देश सर्वोपरि।
देश सर्वोपरि।
यस,
वो तो विपक्षी गठबंधन ने भी अब नाम रख दिया I N D I A,
विपक्षी जैसी बौखला के बोल रही है अभी।
बुखला के बोल रहे हैं।
हाँ,
अच्छा, और केजरीवाल भी आ रहे हैं वहाँ हरियाणा, लेकिन आरोप भी हरियाणा वालों पे ही लगाते हैं, इनकी वजह से ही पॉल्यूशन हो रहा है Delhi में, बाढ़ इनकी वजह से आई और अब वोट मांगने भी जा रहे हैं वहाँ।
पहले आरोप लगाते थे कि हरियाणा वाले हमें पानी नहीं देते, और पंजाब में आम आदमी पार्टी सरकार आई है, अब फिर अब वो चुप बैठे, अब चुप्पी साधे हुए, अब क्यों नहीं पानी ले रहे अब वहाँ से?
हाँ, उनका नाम नहीं ले रहे,
अब उनका नाम नहीं लेंगे। विपक्ष जीरो हो चुका है, केजरीवाल भी अब जीरो होने वाला है, और हरियाणा में उनका खाता भी नहीं खुलना, बिल्कुल जीरो, कोई खाता नहीं खुलेगा।
हरियाणा में कोई खाता नहीं। हाँ, अभी जो, अ, election बाईपोल हुए उसमें भी हमने देखा प्रचार प्रसार इतना किया और वोट तो बिल्कुल भी, मतलब जमानत जब्त हो गई थी।
हाँ, जमान जब्त हुई हिसार उपचुनाव में, हिसार उपचुनाव हुआ, उनकी जमान जब्त हुई, उससे ही हरियाणा की तरफ हरियाणा को पता लग गया कि भाई केजरीवाल कितना, कितना हीरो है, कितना जीरो है।
आ रहा हूँ एक एक करके।
हरियाणा वालों की नज़रों में वो आज भी जीरो है और कल भी जीरो रहेगा।
आपका क्या नाम है?
मेरा नाम अतर सिंह है, हरियाणा पानीपत से
कहाँ के रहने वाले थे? अच्छा, सारे पानीपत हरियाणा के आ रखे हैं घूमने हैं।
घूमने के लिए आए हैं और Modi जी ने जो ये विकास यहाँ पे किया है उसका भी जायजा करने के लिए आए हैं।
जी जी,
और हमें लगा है कि bhartiya janta party की सरकार आने के बाद जब से Modi जी सत्ता में आए हैं तब से हमें बहुत सारा परिवर्तन यहाँ देखने को मिला है। और जिसका नाम हमने वो कर्तव्य पथ सुना था, हम उसी पे खड़े हैं।
कर्तव्य पथ, जी बिल्कुल बिल्कुल, उसी पे खड़े।
उसकी अगर आज हम नज़ारा देखें तो लगता है कि हाँ, bhartiya janta party की सरकार ने देश में काम किया है, Modi जी नंबर वन है, हैं और रहेंगे।
कुछ दिन पहले, अ, हरियाणा से भारत जोड़ो यात्रा भी निकली थी, Rahul Gandhi लेकर निकले थे, उसका कुछ फर्क नहीं पड़ेगा हरियाणा में?
देखिए, जब हिंदुस्तान को जोड़ने की बात थी तो इन लोगों, इन लोगों ने हिंदुस्तान को तोड़ा। उन्नीस सौ सैंतालीस में जब देश आज़ाद हुआ तब क्यों इसके टुकड़े किए? अगर देश को जोड़ना तो अफगानिस्तान को भी जोड़ो साथ में, पाकिस्तान को भी साथ में जोड़ो, हमारा जो चीन का हिस्सा गया उसको भी साथ में जोड़ो। ये तो देश जुड़ा हुआ है। अब Modi जी इतने अच्छे काम कर रहे हैं, ये उनको ये लग रहा है कि हमारी तो अभी सत्ता चली गई है, सत्ता पे आने के लिए बुखला रहे हैं बेचारे, लेकिन उनको पता होना चाहिए कि देश जो है उन्नति के रास्ते पे है और Modi जी ने देश को उन्नति के रास्ते पे लेके जाना है। विश्वगुरु का जो हम सपना देख रहे हैं वो हमारा जल्द ही पूरा होने वाला है।
ठीक, आपका क्या नाम है सर?
पानीपत से राम जुआरी कश्यप।
अच्छा, आप किसको चाह रहे हैं?
Narendra Modi जी को जी।
सारे ही Modi जी को क्या ऐसा क्रेज, क्या कारण?
Modi जी को, Modi जी ये Modi जी देश के लिए सबसे बेस्ट प्रेसिडेंट है, सबसे बढ़िया, हाँ प्राइम मिनिस्टर है, सबसे बढ़िया प्राइम मिनिस्टर
प्राइम मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर
नहीं, आज
Modi ji, Modi ji ही Modi ji.
जी हाँ, एक कमेंट
अभी आप ये देखिए कि पूरी दुनिया के अंदर भारत का नाम बड़े आदर और सम्मान के लिए जा, लिया जाता है और प्रत्येक व्यक्ति सबसे पहले इस देश का वासी है। राजनीति एक अलग मुद्दा है, लेकिन हम सब इस देश के वासी हैं। जहाँ पे देश की उन्नति होगी हमें भी वहीं पर फायदा होगा। तो हम देख रहे हैं अभी हमारा जो सबसे बड़ा मुद्दा था पाँच हज़ार वर्षों साल पुराना जो चला हुआ था, वो bhartiya janta party की सरकार ने आते ही निपटा दिया। उसके बाद आप तीन सौ सत्तर की धारा देख लीजिए, उस पर लोग
क्या 370 जम्मू कश्मीर से हरियाणा तक भी प्रभाव है उसका?
हरियाणा नहीं, हरियाणा और जम्मू कश्मीर और इसको आप अलग अलग मत देखिए, ये सब कुछ भारत है।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल
जब भारत में कोई अच्छी चीज़ होगी तो वो भारत वालों के लिए होगी ना, तो इसको हम अलग क्यों जोड़ते हैं?
जी जी
अब लोग अपनी राजनीति की जो रोटियां सेकते हैं उसके लिए इसको अलग करते हैं, लेकिन मैं उनसे भी रिक्वेस्ट करूंगा, उनसे भी आदर सम्मान के साथ बोलूंगा कि देश को एक रखें, देश को एक देखें और देश में एक काम करने की कोशिश करें।
बिल्कुल, जब भी हम बाहर जाते हैं तो पहले हम भारतवासी हैं, बाकी पॉलिटिकल व्यूज वो सब बाद में आते हैं। आपका क्या नाम है?
जयदीप वाजपेयी, पानीपत से हूँ मैं।
हाँ, आपका क्या?
मेरा यही कहना है कि देखिए, सबसे पहले आप कोई भी bhartiya janta party का कार्यक्रम देखें, प्रोग्राम देखें, सबसे पहले उसमें पहला नारा रहता है bhartiya janta party का, भारत माता की जय। आप कोई सी पार्टी, कोई सी रैली में भी आप जाइए, किसी में भी ये नहीं रहेगा कि bhartiya janta party ने सबसे पहले भारत माता की जय बोलती है, और कोई रैली और कोई पार्टी कोई किसी का मतलब, मतलब नहीं है। सबसे पहले वो देश हित के लिए है। तो bhartiya janta party देश के लिए चाहती है और देश को आगे बढ़ाने के लिए सर्वोपरि है और देश के लिए हमेशा कार्य करेगी और हमेशा आगे रहेगी।
जी, आपका क्या नाम है?
सोनू रावल जी, पानीपत से जी।
आप भी पानीपत से? हाँ, आपका क्या कमेंट है 24 के लिए?
हमारे तो BJP एक तरफा है जी।
एक तरफा BJP, तो कांग्रेस प्रयास कर रही है, केजरीवाल भी वहां जा रहे हैं,
हाँ जी। हाँ जी, नहीं BJP एक तरफा है हमारे वहाँ से जी।
BJP आएगी।
हाँ।